Hello everyone, welcome to my channel vichitra jagat. आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे नदी के बारे में बताएंगे जहां कोई आदमी गलती से भी गिर जाए तो वो जिंदा उबल जाएगा। इस नदी के पानी का टेम्परेचर 80 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है। amazon के जंगलों में ये नदी peru में बसती है, जिसका नाम है mayantuyacu नदी। इस नदी का पानी हमेशा उबलता रहता है और ऐसा क्यों होता है इसका रहस्य आज तक वैज्ञानिक भी सुलझा नहीं पाए। peru में मौजूद इस नदी को आंद्रे रिजो ने साल 2011 में खोजा था। आप ये जानकर हैरान होंगे कि आंद्रे रिजो ने बताया कि उनके दादा ने बचपन में उन्हें इस नदी की कहानी बताई थी, जबकि उनके दादा को भी इस नदी के बारे में पता नहीं था। आंद्रे ने बताया कि इस नदी की कहानी उन्हें आश्चर्य से भर देती थी और तब उन्हें इस बात का एहसास भी नहीं था कि सच में ऐसा कोई नदी है। आंद्रे ने जब इस नदी की खोज की तो उनको लगा कि विज्ञान के तौर पर तो ऐसा संभव नहीं है कि किसी नदी का पानी बिना आग के हमेशा उबलती रहे, और तो और उस नदी के आसपास कोई सक्रिय ज्वालामुखी भी नहीं है। तब उन्होंने इससे जुड़े जानकारी हासिल करने की बहुत कोशिश की, पर किसी को भी इसके बारे में पता नहीं था। आंद्रे ने the boiling river adventure and discovery in the Amazon नाम का एक किताब भी लिखी है, जिसमें उन्होंने बताया कि इस नदी का पानी इतना ज़्यादा गर्म है कि अगर कोई गलती से भी गिर जाए तो वो पक जाएगा। और तो और उन्होंने खुद अपनी आंखों से कई छोटे जीवों को उस उबलते हुए पानी में गिरकर मरते हुए भी देखा है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करने के साथ-साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में एक और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।